क्या आप भूत होनी पर विश्वास करते हैं? दुनिया भर से अंगेनत खौफना कहानिया सामने आती रहती हैं लेकिन शायद ही किसी पर से रहस्य का परदा उठ पाता है ऐसा ही एक वाकिया गुरुग्राम के सैफ्रान बीपियों का बहुत प्रसित है ऐसा कहा जाता है कि यहां एक भूतिया कॉल सेंटर है जहां रोज नाम की एक मुर्त लड़की की आत्मा भटकती रहती है वहां काम करने वाले करमचारी भी खुद इस बात की पुस्टी करते हैं हालाकि सब कुछ पता होने की बावजूद कोई इस मसले पर खुल कर बात नहीं करना चाहता है कई रिपोर्ट्स में यह बात बताई गई कि सैफ्रान बीपियों एक कब्रिस्तान के उपर बनाया गया है जिस वज़े से रोज का साया यहां मंडराता रहता है कई बार कर्मचारियों ने भी यहां जीबो गरीब अनुभवों को सहा है लोग कहते हैं कि वर्षों पहले मर चुकी रोज भी बीपियों कर्मचारियों के साथ काम करती है और वह एक महनती कर्मचारी है यह सब पता होने के बावजूद भी सभी खौफनाक महाल में काम करने के लिए मजबूर है जी हां गुरुग्राम के बीपियों में रोज के खूप चर्चे हैं क्योंकि वह हमेशा अपने लक्षों को पूरा करने में लगी रहती थी और लगातार Employee of the Month का खिताब हासिल करती थी वह समय की बेहत सक्त थी उससे कई कर्मचारी प्रेणना लेते थे लेकिन रोज की महनत के पीछे एक गुड रहस्य था जो बहुतों को नहीं पता था एक बार काम के सलसले में रोज एक कॉल पर व्यास्त थी यह बातचीत एक घंटे से अधिक समय तक चली इस दोरान रोज की टीम लीडर ने कॉल की जाच की तो उनके होश ओड गए क्योंकि रोज से दूसरे तरफ फोन पर कोई नहीं था इस वाकिये के बाद से रोज अचानक गायब हो गई वह उस समय किसी के साथ भी बातचीत नहीं कर रही थी कहते हैं कि उस रात से रोज एक अभूत पुर्व छुट्टी पर चली गई अपने एक खुनहार करमचारी के अचानक लापता होने से कमपनी सक्ते में आ गई इसलिए रोज का पता लगाने के लिए तमाम कोशी से की गई लेकिन वह नहीं मिली यहां तक कि जिस पते का पता रोज ने आफिस में दर्च कराया था वहां ऐसी कोई लड़की ही नहीं रहती इसके बाद किसी तरह से रोज के परिजनों को तलाशा गया तब जाकर एक चौकाने वाला खुलासा हुआ कि रोज आठ साल पहले ही इस दुनिया को अलविदा कह चुकी है रोज के मौत की जानकारी मिलने के बाद सैफरॉन बीपियों में काम करने वाले उसके बेस फ्रेंड्स की कारडियक अरिस्ट से मौत हो गई जबकि रोज के कुछ अन्यकरी भी मानसिक रूप से अस्थर हो गए कोई इस बात पर विश्वासी नहीं कर पा रहा था कि रोज मर चुकी है हलाकि हम डरावनी घटना को लेकर कोई पुस्टी नहीं कर सकते हैं लेकिन इस हकीकत को लेकर गुरुग्राम में आज भी यह एक वास्तविक घटना के रूप में बताई जाती है